हलो फ्रेंड्स इस वीडियो में जानेंगे सभी मसालों की इंग्लीज क्या होती है जैसे जीरा, धनिया, मीर्च, जायफल, लंग, फिटकरी, साबुदाना, इलाइची आध इन सभी की इंग्लीज क्या होती है फ्रेंड्स उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को कर ले और साथ ही बिल आइकन को भी प्रेस करने जिससे आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को सुरू करते हैं, फरस्ट, जीरा, जीरा को इंग्लिज में क्यूमीन कहते हैं, नेक्स्ट, लॉंग, लॉंग को इंग् में ब्लैक पेपर कहते हैं, नेक्स्ट, हल्दी, हल्दी को इंग्लिज में टर्मरिक कहते हैं, नेक्स्ट, अधरक, अधरक को इंग्लिज में जिंजर कहते हैं, नेक्स्ट, लहसुन, लहसुन को इंग्लिज में गार्लिक कहते हैं, नेक्स्ट, लाल मिर्च, लाल मिर्च को इ चिली कहते हैं, next, तेजपत्ता, तेजपत्ता को इंगलिस में बेलीफ कहते हैं, next, इलाइची, इलाइची को इंगलिस में काडमम कहते हैं, next, काली इलाइची, काली इलाइची को इंगलिस में ब्लैक काडमम कहते हैं, next, सरसो या राई, सरसो या राई को इंगलिस में मस्टर् कहते हैं, next, मेथी, मेथी को इंगलिस में फेनु ग्रीक कहते हैं, next, डालचीनी, डालचीनी को इंगलिस में सिनमन कहते हैं, next, आमचूर, आमचूर को इंगलिस में मेंगो पावडर कहते हैं, next, संफ, संफ को इंगलिस में फेनल कहते हैं, next, जाइफल, जाइफल को इंगलिस मे नट मेक कहते हैं, next अजवायन, अजवायन को इंग्लिस में औरगेनों कहते हैं, next केसर, केसर को इंग्लिस में सैफरन कहते हैं, next इमली, इमली को इंग्लिस में टैमरिन कहते हैं, next धन्या पाउडर, धन्या पाउडर को इंग्लिस में कोरियंडर पाउडर कहते हैं, next हींग, हींग को इंग्लिस में एस फोयर टिडा कहते हैं, next पुदीना, पुदीना को इंग्लिस में मिंट कहते हैं, next साबुदाना, साबुदाना को इंग्लिस में सागो कहते हैं, next जावित्री, जावित्री को English में मेज कहते हैं next फिट करी, फिट करी को English में एलम कहते हैं Friends, वीडियो को लाइक करें वीडियो कैसी लगी? हमें कॉमेंट सेक्स Chill में कॉमेंट करके ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें, thanks for watching my video.